लवली फ्रेंड्स, आप सभी का मोस्ट वेलकम है हमारे इस वीडियो पर। प्रिय दर्शकों, इस वीडियो में मकर राशि पर हम विचार विमर्श करने वाले हैं। किस तरह से मकर राशि पर आ, इनके जीवन पर शुभ शुभ और अशुभ फलों को हम देख सकते हैं और किस तरह के आ, जीवन में मोड़ आ सकते हैं, ये सभी बातें जो है हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन आपसे प्रार्थना है कि प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस मकर राशि पर विचार विमर्श।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
दोस्तों, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का द्वितीय चरण, तृतीय चरण, चतुर्थ चरण और श्रवण नक्षत्र का प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण, चतुर्थ चरण। इसके अलावा धनिष्ठा नक्षत्र का प्रथम चरण और द्वितीय चरण। दोस्तों, इन नौ चरणों से, नौ अंशों से मकर राशि का निर्माण यहाँ पर होता है दोस्तों। और मकर राशि के अधिपति शनिदेव, जी हाँ, कर्मफलदाता शनि हैं। दोस्तों, आप जानते हैं उत्तराषाढ़ा इत्यादि नक्षत्रों के चरणों के अनुसार मकर राशि में जो लोग उत्पन्न हुए हैं, जन्म लिया है, उनके लिए क्या फल है लाइफ का, आइए जानते हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का द्वितीय चरण और मकर राशि में जो लोग जन्मे हैं दोस्तों, वह आ, अपने शरीर से किसी अंग से हीन हो सकते हैं या शरीर में, जीवन में जो है चोट इत्यादि के घाव या चोट लगने से कोई अंग को खो सकते हैं या फिर जन्मजात जो है अंगहीन यहाँ पर होते दिखाई देते हैं। दोस्तों, उत्तराषाढ़ा का तृतीय चरण और मकर राशि में जो लोग उत्पन्न हुए हैं वह ब्राह्मण, गुरु, माता पिता और अपने से बड़े लोगों के काफ़ी भक्त और उनका अनुसरण करने वाले ऐसे व्यक्ति माने जाते हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के चतुर्थ चरण और मकर राशि में जिनका जन्म हुआ है दोस्तों, वह व्यक्ति अपने जीवन में विवाह से संबंधित अपनी मनपसंद का विवाह किया करते हैं, लव मैरिज किया करते हैं और अपने साथी के साथ में, अपने साथी के साथ में बहुत ही अच्छी और सुगम और सुखद जिंदगी को जीते हैं। प्रिय दर्शकों, उत्तराषाढ़ श्रवण नक्षत्र का प्रथम चरण और मकर राशिगत जिनका जन्म हुआ है वह बहुत ही शुभ लक्षणों वाले अपने जीवन में होते हैं। बहुत सारे शुभ लक्षण और शुभ शुभ कर्तव्य इनके जीवन में होते हैं। प्रिय दर्शकों, श्रवण नक्षत्र का द्वितीय चरण और मकर राशि में जो लोग उत्पन्न हुए हैं उन्हें यह मानना चाहिए कि ऐसे पुरुष स्त्री जो हैं वह देवांश होते हैं, देवताओं के साक्षात अंश होते हैं। इसलिए उनके अंदर विद्या, धन, माया, वैभव, सम्मान, श्रेष्ठ पद इत्यादि ये सब जीवन में आसानी से प्राप्त हो जाते हैं और एक देवतुल्य के रूप में संसार में पूजे और सम्मानित होते रहते हैं। प्रिय दर्शकों, श्रवण नक्षत्र का तृतीय चरण और मकर राशि में जो लोग उत्पन्न होते हैं, जातक जातिकाएं, उनकी मैरिड लाइफ में, दाम्पत्य जीवन में पुत्र, बहुत ही अच्छे पुत्र या पुत्रों का जन्म होता है जो उनको सुखी करने वाले, हर प्रकार से समस्त दुखों को हरने वाले और उनका अपने माता पिता के बड़े प्रेमी और भक्त होते हैं ऐसे व्यक्तियों के जीवन में पुत्र आकर के। तो प्रिय दर्शकों, श्रवण नक्षत्र का चतुर्थ चरण और मकर राशि में जिनका जन्म हुआ है दोस्तों, वे बड़े ही हर एक कार्य में उत्तम, चाहे वो उनके संस्कार हो, चाहे विचार हो, कल्चर हो या फिर पढ़ाई लिखाई इत्यादि जो कुछ भी है, उनकी वाणी है, उन सभी में एक उत्तम और श्रेष्ठ पुरुष में गिने जाते हैं ऐसे व्यक्ति जीवन में। प्रिय दर्शकों, धनिष्ठा नक्षत्र का प्रथम चरण और मकर राशि में जिनका जन्म हुआ है दोस्तों, ऐसे ऐसे लोग जो है बहुत ही संपत्तिशाली और दौलत शोहरत के मालिक होते हैं। खूब सारे जमीन के जायदाद इनके पास होती है, जमीन जमींदार इन्हें आप कह सकते हैं, और पृथ्वी से संबंधित, प्रॉपर्टी से संबंधित खूब दौलत शोहरत इनके जीवन में होती है। प्रिय दर्शकों, धनिष्ठा नक्षत्र का द्वितीय चरण और मकर राशिगत जिन लोगों का जातक जातिकाओं का जन्म हुआ है वे बड़े ही अभय होते हैं, किसी से न डरने वाले, छोटे छोटी या बड़ी बातों पर कोई जल्दी से अपना आंखों देखे बिना विश्वास न करने वाले और कुल अपने कुल परिवार, सगे संबंधी, भाई, मित्र, बहन इत्यादि को तारने वाले, सपोर्ट करने वाले, उनके जीवन को बनाने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं और जीवन में अनेक प्रकार के वैभवों से युक्त, धन संपदा से युक्त ऐसे लोग जीवन में होते हैं और समस्त प्रकार के सुख लोगों को बांटते रहते हैं या बांटने वाले होते हैं धर्मात्मा। तो दोस्तों, इस प्रकार का ये जो फल है वो मकर राशि के अंतर्गत इन इन नक्षत्रों के चरणों के अनुसार मैंने आपको बताया। प्रिय दर्शकों, अब हम बात करेंगे संपूर्ण यानी कि पर्टिकुलर मकर राशि के बारे में। जिन जातक और जातिकाओं की मकर राशि है उन सब के लिए हम यहाँ पर फल कह रहे हैं। ऐसे जातक और जातिका जो कि मकर राशि के अंतर्गत हुए हैं, उनके जो है जन्म समय के बाद पहले महीने में, तीसरे महीने में और पांचवें, तीसरे वर्ष में, पांचवें वर्ष में, सातवें वर्ष में और दसवें वर्ष में, बत्तीसवें वर्ष में, तैंतीसवें वर्ष में और तैंतालीसवें वर्ष में, इसी के साथ में इक्यावनवें वर्ष में जो है काफ़ी कष्ट इन्हें प्राप्त होता है और काफ़ी शरीर रोग इत्यादि अंग की वृद्धि होना, जल से कोई भय होना या जानवर से कोई शस्त्रा, जानवर से कोई आघात होना या फिर लोहे से संबंधित कोई शरीर में चोट इत्यादि का लगना और ख़ासकर पैर से संबंधित कोई ना कोई प्रॉब्लम, वेन से संबंधित या फिर पैरों में जानवरों से संबंधित कोई कष्ट इत्यादि होने की संभावना इन इन वर्षों में होती है जो वर्ष मैंने आपको बताए। प्रथम महीना, तीसरा महीना, इसके अलावा तीसरा वर्ष, पांचवा वर्ष, सातवां वर्ष, दसवां वर्ष, बत्तीसवां वर्ष, तैंतीसवां वर्ष, तैंतालीसवां वर्ष और इक्यावनवां वर्ष, ये सब कष्टप्रद वर्ष और समय है। इसमें समा, सावधान रहिए और इन वर्षों के लिए आप पहले से ही अपने राशि के अनुसार यज्ञ अनुष्ठान और रेमेडीज आपको करनी चाहिए। दोस्तों, यदि शुभ ग्रह की दृष्टि यदि हो चंद्रमा पर कुंडली में, तो शुभ ग्रह की दृष्टि के कारण जो है ऐसे व्यक्ति पर, जैसे कि शुभ ग्रहों की दृष्टि का मतलब है सूर्य या फिर बुध, बृहस्पति, शुक्र, इन ग्रहों की यदि किसी की भी दृष्टि यदि चंद्रमा पर हो लग्न कुंडली में, चंद्र कुंडली में, तो अनेकों प्रकार के दोषों को हरण वा-, करने वाला ये योग होता है। और इस योग से बच करके अल्प आयु जो इनके जीवन में होती है इन वर्षों में, इस अल्प आयु से को पार करके बच करके इसके बाद जो है यह व्यक्ति इक्यासी, एटी वन ईयर्स तक जीते हैं और खूब आनंद में जीते हैं, खूब वैभव और अनेक प्रकार की लग्जरी लाइफ को लेकर के जीते हैं। और उसके पश्चात कार्तिक मास शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि शुक्रवार श्रवण नक्षत्र में देह को त्यागते हैं। तो ये था दोस्तों मकर राशि के लिए इन घटनाक्रम का चक्र। तो दोस्तों, अधिक रेमेडीज जानने के लिए ग्रहों की, या फिर अधिक वार्तालाप करने के लिए, कुंडली को एनालिसिस करवाने के लिए, ग्रहों से संबंधित कोई रेमेडी उपाय करवाने के लिए, हवन पूजा इत्यादि जैसे शुभ कर्मों के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर, और जान सकते हैं अपनी कुंडली का प्रेडिक्शन और करवा सकते हैं कुंडली को एनालिसिस। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय Shri Krishna। Thanks for watching this video.